नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Crude Oil की। Crude Oil अभी आप ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं Crude Oil का चार्ट है और मैंने टाइम फ्रेम सेट किया हुआ है पंद्रह मिनट। ये यहाँ पर ये पंद्रह मिनट का आप टाइम फ्रेम देख सकते हैं। और अगर मैं शुरुआत करूँ कल के, कल का जिस तरीके का एक ट्रेडिंग सेशन रहा था उसमें हमने देखा कि इसने अपनी जो इससे पिछली एक क्लोजिंग थी वहाँ से एक नीचे के तरफ ये ओपनिंग करी थी और मार्केट में पूरे दिन एक सेलिंग बनी रही थी जो धीरे धीरे इसे एक डाउन साइड की तरफ ले आ रही थी। पर जैसे ही एक इवनिंग सेशन शुरू हो, होते टाइम लगभग हर कमोडिटी में एक बाइंग हमने देखी थी, तो वही चीज़ हमने क्रूड में भी देखी और मार्केट अपने लो से काफ़ी काफ़ी भी नहीं पर एक जो एक, एक इसका एवरेज जो रहता है थोड़ा सा ऊपर आकर इसने अपना क्लोजिंग सेटल कर ली। और आज जैसा कि हम देख रहे हैं मार्केट लगभग अपने कल के क्लोजिंग प्राइस के आसपास ही ओपन हुआ था और अभी ये टू डबल नाइन सेवन के रेट पे ट्रेड कर रहा है। ठीक है, तो हम इसमें एक चीज़ देख रहे हैं कि ना तो बहुत ज़्यादा तेज़ी देख रहे हैं ना बहुत ज़्यादा मंदी देख रहे हैं, पर तीन हज़ार के लेवल पे इसने अपने, अपने आप को सस्टेन किया हुआ है। अब हम बात करते हैं कि हमारा पहला पिछला किस तरीके का एक इसमें ट्रेंड चलता हुआ आ रहा है और आगे हमें क्या लग रहा है। देखिए, मैंने आपको Crude Oil में मेरा बार बार एक ही चीज़ को कहना है कि Crude Oil में एक सेलिंग ज़रूर, सेलिंग का प्रेशर ज़रूर वो फेस कर रहा है और फेस कब तक कर रहा है। इससे पहले मैंने आपको एक लेवल बताया था टू नाइन एट सेवन। अगर आप मेरा Crude Oil का पिछला वीडियो देखेंगे तो टू नाइन एट सेवन के ऊपर मैंने बाइंग बताई थी उस दिन जिस दिन मैंने वो वीडियो बनाया था। तो कल इसने वो लेवल ब्रेक किया और वहाँ से तीन हज़ार तैंतीस पॉइंट चालीस तक का शायद इसका एक कल हाई लगा था। तो और अभी फ़िलहाल ये टू डबल नाइन सेवन पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में कुछ एक स्ट्रेंथ बनती हुई नज़र नहीं आ रही। इसका अब कोई मायना नहीं है। अगर आपका कोई ट्रेड है या तो आप स्टॉप लॉस आप लगा के रखिए, क्योंकि कहीं से कहीं तक कुछ ऐसा मार्केट में बन के नहीं आ रहा कि इसमें कुछ एक स्ट्रेंथ हम देख रहे हैं और डाउन साइड भी अभी नहीं है। पर फिलहाल हमें बाइंग क्यों अवॉइड करनी है उसके लिए मैं आपको रीज़न बताता हूँ। देखिए, इसमें एक ब्रेकआउट लेवल है जिसका हमें ध्यान रखना है। ब्रेकआउट लेवल कौन सा है? ब्रेकआउट लेवल है थ्री वन फोर फाइव। ये जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक हमें ऊपर की साइड में नहीं जाना है। Three thousand one hundred forty five जब ब्रेक हो जाएगा तब आप, अगर मार्केट इसी रेंज के आसपास ट्रेड करता रहता है और खुद ही तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस का लेवल ऊपर की साइड में ब्रेक कर देता है, तो आप मेरे किसी ना तो वीडियो का वेट करें ना किसी चीज़ का वेट करें। मेरा आपको यही सजेशन रहेगा कि आप तीन हज़ार एक सौ पैंतालीस ब्रेक होते ही Crude Oil में आप अपनी लॉन्ग पोजीशन में एंटर कर जाएं। आप बहुत ज़्यादा स्पीड से ऊपर जाएगा, पर अगर ये तब तक, ये जब तक ये इस लेवल को ब्रेक नहीं कर पाता तब तक हम इसमें एक प्रेशर बिल्डअप होता हुआ ज़रूर देखते रहेंगे कि अभी जैसे 3000 के लेवल पे है। और मैं आपको एक चीज़ और बताता हूँ कि Crude Oil जिस तरीके का एक चार्ट फॉर्म कर रहा है वहाँ पर इसमें एग्जैक्ट इन्हीं लेवल्स पे 3040 के आसपास, 3040 से लेकर 3020 तक के लेवल में इसमें एक अच्छी खासी हम एक रेजिस्टेंस हम देख रहे हैं यहाँ पर बनता हुआ। इसके ऊपर हो सकता है थोड़ा सा ब्रेक करके और ऊपर जाने की कोशिश करे, पर वो थोड़ा सा इसे मुश्किल ज़रूर रह सकता है, काफ़ी स्ट्रगल इसे इसे करना पड़ेगा इसके ऊपर अपने आप को सस्टेन करने के लिए। पर उसका मतलब आप बाइंग करें ऐसा मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप सिर्फ वॉच करें जब तक ये 3145 ब्रेक नहीं करता। ये मैं उसके लिए बता रहा हूँ कि यहाँ पर रेजिस्टेंस है, अगर ब्रेक कर देता है तो जिनकी लॉन्ग पोजीशन है और जो पोजीशन से बाहर निकलना नहीं चाहते तो उनके लिए मैं थोड़ी ये आ, मैं लेवल्स बता रहा हूँ कि 3020 से लेकर 3040 के बीच में इसमें थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस है, जो अगर ये ज़्यादा देर तक यहाँ पर अगर सस्टेन कर गया और मार्केट में कुछ ऐसी स्ट्रेंथ बन के नहीं आ पाई जो इसे ऊपर की तरफ ले जा पाए, तो इसमें कहीं ना कहीं हम देखेंगे कि ये धीरे धीरे अपना झुकाव जो है वो नीचे की तरफ करता चला जाएगा और मार्केट जो है वो फिर किस तरीके का या तो साइडवेज रहेगा या डाउन साइड में से कोई एक ट्रेंड ले लेगा। अब हमें नीचे के साइड में किन लेवल्स का हमें ध्यान रखना है, हम उस पर बात करते हैं। देखिए पहला लेवल है, अगर आप बाइंग की पोजीशन में है, मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा आप अपना स्टॉप लॉस दो हज़ार नौ सौ चौंसठ रुपये पर 2964 पर आप अपना स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलें। आ, ये लेवल है लगभग यहाँ का, ये लेवल है दो हज़ार नौ सौ चौंसठ का आप अपना स्टॉप लॉस लेवल मेंटेन करके चलें अगर आपकी बाइंग की पोजीशन है तो। और दूसरी चीज़, यहाँ पर आप एग्जिट कर जाइएगा। देखिए मेरी सिर्फ रिकमेंडेशन है, आप मेरी कॉल पर ट्रेड करते हैं नहीं करते मुझे कोई आइडिया नहीं है उस चीज़ का। आ, और दूसरी चीज़ कि अगर ये नीचे में 2900 अगर ये टच भी कर देता है तो मार्केट जो है उसमें एक सेलिंग आप ज़रूर देख सकते हैं। 2900 का लेवल लगभग इससे थोड़ा सा और नीचे का रहेगा, यहाँ तक का रहेगा। ये लेवल अगर ये टच भी कर देता है तो इसमें हम एक सेलिंग बनती देख सकते हैं जो उस तरफ इसका थोड़ा सा झुकाव कर देगी कि मार्केट में एक ट्रेंड जो है वो नीचे की तरफ बन सकता है। तो 2900 पे आने पर आप सेल कीजिए। 3000 के लेवल पर मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि बाइंग करें सेलिंग करें, पर लेवल्स मैं आपको ज़रूर बता रहा हूँ कि आप अगर बाइंग कर रहे हैं तो आपको क्या स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है, सेलिंग कर रहे हैं तो आपको क्या स्टॉप लॉस मेंटेन करना है। मेरी रिकमेंडेशन है 2900 के नीचे, मतलब 2900 अगर ये टच भी कर देता है तो आप सेलिंग में एंटर कर जाएंगे और आपकी पोजीशन जो है वो डाउनवर्ड्स ट्रेंड की तरफ जानी शुरू हो जाएगी, ठीक है। और आ, दूसरी चीज़ मैंने आपको बताई, 3145 अगर ये ऊपर में ब्रेक करता है तो आप बाइंग करेंगे। देखिए इसके बीच में अगर ये कहीं भी रहता है तो मार्केट में एक रेंज में वो ट्रेड कर रहा है, उसमें आप कितना रिस्क लेना चाहते हैं या रिस्क लेना भी चाहते हैं नहीं, नहीं लेना चाहते, वो भी आप पर डिपेंड करता है। देखिए मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, आपके पास मान लीजिए 10 लाख रुपए भी पड़े हैं जो आपने यूज़ नहीं किए हुए, और होता क्या है अगर आपके पास पैसा पड़ा रहेगा तो मैं आपको गारंटी से कह सकता हूँ कि 90% ट्रेडर्स वो होते हैं जो उस पैसे को पड़ा नहीं रहना नहीं रहने देना चाहते, चाहे गलत ट्रेड हो, पर वो उसमें एंट्री ज़रूर लेंगे। वो अभी 3001 का लेवल है, उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है, जो भी उन्होंने थोड़ा बहुत भी सोचा, 1% एक्यूरेसी हो, 10% एक्यूरेसी हो, 50% एक्यूरेसी हो, कुछ भी एक्यूरेसी उन्हें लग रही हो, वो उसमें ट्रेड ज़रूर करेंगे। वो जो 90% ट्रेड ट्रेडर्स हैं, आपको उन जैसा नहीं बने तो देखिए आपके लिए लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा रहेगा। अगर आपको 10 दिन में 100 रुपये का प्रॉफिट होता है तो मैं आपको बता सकता हूँ, आप सिर्फ इस एक चीज़ को समझ के ये 100 रुपये कमाने की जगह आप 1000 रुपये कमा सकते हैं। जो 900 रुपये आपको प्रॉफिट नहीं दे पा रहे, वो इसी रीज़न से आपको प्रॉफिट नहीं दे पा रहे। आपका पैसा पहली चीज़ के वो उस ट्रेड में लग जाता है, जो आपको प्रॉफिट देगा या लॉस देगा उसका आपको बहुत थोड़ा सा इंट्यूशन होता है कि, कि मुझे अभी 3001 में ले लेता हूँ, 3020-25 पे मैं इसमें निकल जाऊँगा। वो हो सकता है कि वो 3020-25 जाए ही ना, वो नीचे आ जाए, आप वहीं पर आप थोड़ा सा टेंशन में आना शुरू कर दोगे, थोड़ा सा और गलत ट्रेड लेने शुरू कर दोगे, थोड़ी आपकी एक साइकोलॉजिकल साइकोलॉजिकल बहुत असर पड़ता है उस चीज़ का आपके। तो आप जो भी ट्रेड लें वो बहुत ही ध्यान से लें, बहुत ही सही लेवल पे लें और ऐसे किसी ट्रेड से बचें जिसमें आपकी कोई बहुत बड़ी कंफर्मेशन नहीं है। अभी मार्केट बहुत ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। दे, देखिए ये मैं आपको अभी 15 मिनट के चार्ट पे दिखा रहा हूँ, एक घंटे की तरफ चलते हैं। यहाँ भी अगर आप देखेंगे ना, ये थोड़ा सा ये स्लाइटली एक अपवर्ड्स मूवमेंट तो दिखा रहा है इस तरीके से, पर आप कहाँ पर एंट्री ले रहे हैं, कहाँ नहीं ले रहे, कौन सा स्टॉप लॉस मेंटेन करके चल रहे हैं, अभी ये प्राइस है तो ये इस रेंज में ट्रेड कर रहा है। मैंने आपको बताया 2900 ये अगर टच कर देगा डाउन साइड में, ये मान लीजिए ये यहाँ से गिरता हुआ ये इस तरीके से आ जाता है, 2900 आते ही आपकी जो पोजीशन है वो सेलिंग की आप हो जाएगी और आप यहाँ पर एंटर करना सेलिंग में। ये मेरी रिकमेंडेशन है आपको। ऊपर में मैंने आपको बताया 3145 वो लेवल लगभग ये है। ये अगर ऊपर में चलना शुरू करता है और ऊपर में ये लेवल आ जाता है तो आप यहाँ पर आप बाइंग करना अपनी। तो ये दोनों मेरी आ, मेरे लेवल हैं जिनका आपको ध्यान में रखना है। उसके बीच में मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है, लेवल्स मैंने आपको बता दिए हैं, स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करके चलना है, किस स्ट्रेटेजी को किस तरीके से आप ट्रेड करते हैं वो हर किसी का अपना एक इंडिविजुअल पैटर्न होता है। कोई ज़्यादातर सेलिंग में प्रेफर करता है ट्रेड लेना, कोई ज़्यादातर बाइंग में प्रेफर करता है, पर क्या वो ट्रेंड के साथ बैठ रहे हैं, क्या वो ट्रेंड, क्या वो सही डायरेक्शन में है, वो सबसे बड़ा सवाल है जो उस जो वो इग्नोर करते रहते हैं।
ट्रेंड कहाँ का है कहाँ के नहीं है। अभी देखिए, अभी जो ट्रेंड है मेरी, अगर आप अगर मेरा ओपिनियन मानेंगे तो ट्रेंड डाउनवर्ड्स है जब तक ये 3145 ब्रेक नहीं करता। ये मेरी रिकमेंडेशन है। इसीलिए मैंने आपको बताया कि ये ट्वेंटी नाइन हंड्रेड अगर ये ब्रेक करता है, डाउनवर्ड ट्रेंड है और हम इसी लेवल का डाउन साइड में हम वेट करेंगे और ये लेवल आता है तो ही हम सेलिंग की पोजीशन में एंटर करेंगे। ठीक है, ये लेवल एंटर होता है फिर मेरे लिए ज़्यादा चांसेस हो जाएंगे कि ट्वेंटी एट हंड्रेड भी बहुत ईजिली ब्रेक हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन भी ब्रेक हो जाएगा। पर जब तक ये लेवल नहीं आता तब तक मैं खुद कंफ्यूज हूँ कि वो ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, मुझे नहीं पता। तो मैं इसीलिए उस लेवल का वेट करूँगा जो सही लेवल है, मुझे प्रॉफिट दे पाएगा। तो ये था मेरा Crude Oil में अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहे मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।